सब्सक्राइबगर włos jus को अप्र πα्रीघ का एक एक एलिर वाश बनाने वाद हैं प्रस, जिंक, और कपर का एक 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 हाक and होता है और यह गूल्ड की तरह दिखता है तो सब्सक्रांने के लिए मैं बस copper के उपर zinc की coating करके से heat करना है तो let's get started तो ये मेरे पास पुराना copper metal का piece है ये प्यार नहीं है तो इसको थोड़ा हमें clean करना होगा उसके लिए में इसको बस hydrochloric acid में dip करना होगा तो ये है हमारा hydrochloric acid ये hardware grade hydrochloric acid है इसे आप किसी भी hardware store से खरीच सकते हैं तो इसमें copper metal को डालेंगे एंड थोड़ी जर्बाद उसे उठा लेंगे जिससे वह साफ हो जाएगा तो ये मैं copper डालता हूं तो चलो इससे copper metal निकालते हैं और ये copper metal काफी साफ होना चाली है तो जो से कि आप देख सकते हैं copper metal काफी साफ लग रहा है और इसको मैंने water में डाला हूँ है क्योंकि हमें sodium hydroxide को concentrated solution मनाना होगा तो मैंने concentrated sodium hydroxide और zinc metal का solution मना लिया है ये थोड़ा black है क्योंकि जिंक में अभी भी मैंगे नियुक्साइड था और ये काफी गरम हो चुका है क्योंकि sodium hydroxide water reaction exothermic होती है तो अभी हम इसमें अपना copper metal डालेंगे तो चलो इसमें हमारा copper metal डालते हैं अब इसको हम थोड़ी दर के लिए छोड़ देंगे जिसे की इस पर zinc की coating हो जाएगी इसमें मैं थोड़ी से और zinc metal डाल रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है उत्माजिक कम होगा तो अभी solution को चोड़ते हैं कुछ टाइम के लिए एंद फिर बनाते हैं बास तो अभी कुछ 30 मिनट हो चुके हैं solution को तो चलो copper को बहार निकालते हैं जैसे कि आप देख सकते हो copper काफी ग्रेश लग रहा है कि इस पर zinc की कोटिंग हो चकी है अब मैं इसको water से wash करके इसको heat करते हैं तो चलो heating करते हैं तो मैंने gas on करनी है चलो इसको heat करते हैं करने के बाद भी यह ब्रास जैसा तो नहीं बना हीटिंग में कभी कभी यह थोड़ा golden कलर का हो रहा था लेकिन वह जैसे बन रहा था थोड़ी दिर में oxidize हो जा रहा था तो यह सारा copper oxidize हो चुका है और यह प्रोजेक्ट फेल हो गया अगर किसी को पता है कि यह कैसे हुआ मुझे कोई आइडिया नहीं है यह ब्रास क्यों नहीं बना मेरे को लग रहा को heating में प्राब्लम थी तो अगर किसी को पता है कैसे हुआ और इसको कि यह बहुत आइब बाब